कि हमारे पास एक साल की समय होते हैं जिसमें पच्यों को सारे लेर से परचित करने होताилась लिखना इतने सारे काम हैं वह कब करने वाले हैं आगे क्या होगा हमारे देखी यह लेटर्स सिखाने की जो चिंता है और जो जल्दी है यह तो आपकी नहीं हम सब की है सारे सिक्षकों की है थोड़ा आप से और सिक्षकों से मैं यह जानना चाहूंगा कि यह लेटर साउंड का जो रिलेशन है यह बच्चों को हम कैसे सिखाएं और यह ध्यान में रखिएगा कि आपके पास 26-44 का खेल है और सिक्षक बोलें A और बच्चे भी बोलें A, B, B वो अक्षर यह तो बोर्ड पे लिख दें या किसी कार्ट पे रखें दूसरा यह है कि A से Z तक जो है वो कुछ एक्जाम्पल्स के साथ जैसे A for Apple, B for Ball जो किताबों में भी होता है उसके साथ करें या तीसरा है कि कुछ-क कुछ शब्द चित्र कार्ड बनाएं जिसमें शब्द भी लिखे हो और चित्र भी बने हुए हो और उनकी मदद से हम अक्षरों को लेके आए तो हमारे सिक्षक सात्यों की राय में कौन सा तरीका लेटर्स को चुकि लेटर्स को तो इंटर्डियूस करना ही है में एभी सब्सक्राइब करें कि आप एबी सी कौन से ऑप्शन के साथ जाना चाना है और मुझे लग रहा है राजेश जी कि हम जब अक्षरों से परिचित करते हैं तो हम अलग-अलग तरीके तो अपनाते ही है कभी हम पिक्चर कार्ट के इस्तमाल कर लेते हैं अक्षर लेटर बोट पे भी हम लिखते हैं बच्चों को अभ्यास कराते हैं बोलने की और लिखने की दोरों के अभ्यास कराते हैं तो और कुछ हमारे शिक्षक साथी है जो वर्ड्स लेते हैं जैसे बॉक्स हो गया बॉल हो गया एपल हो गया इस तरीके के वर्ड्स लेते हैं और वहां से एपल से एडूब के फिर वो अभ्यास करवाना तो इस तरहें के अलग-अलग तरीके अपनाते हैं और हमारे शिक्षक साथियों ने शेर भी किया है कि C option मुझे सर सबसे ज़्यादा दिख रहा है कि जो वर्ड और पिक्चर कार्ट के साथ सिखाना कुछ हमारे शिक्षक साथि ने बी ऑप्शन भी शेर किये हैं लेकिन C option सबसे ज़्यादा है कि C seems to be clear winner जी तो ठीक है सिख्षकों की राय इस पे इस पे आ गई है अप ही मुझे लगता है कि अब 6 महीने हो गए हैं बच्चे कूप सारी राइम्स और कहानिया सुन चुके हैं गत्मिदियों में सामिल हो चुके हैं तो अधिकतर राइम्स जितनी संभव हैं जो हमने की है उनको अब हम क्लास्रूम में पोस्टर के रूप में लगा दें जी इसके पीछे उद्ध सिख्या है बच्चों ने अभी सुनना और गाना सीखा है और उसमें से कुछ मतलब भी समझते हैं पढ़ना तो नहीं सीख्या है तो उन राइम्स को बड़े-बड़े अक्षरों में तो हाथ से लिख दें या हमारे पास प्रिंट की फैसिलिटी है तो बड़े-बड़े अक्षरों में प्रिंट ले ले लगा दें या कहीं से पोस्टर मिल जाए हमको इन राइम्स के कुछ स्कूलों में उपलब्द हो जाते हैं कुछ संस्थाओं की मदद से या सर्कार की तर फिंगर रीडिंग जिसको कहते हैं ताकि बच्चों को यह समझ में आ जाए कि यह जो पोएम है जो सर सुना रहे हैं मैडम सुना रहे हैं यह उनके पास नहीं है यह तो यहीं लिखा हुआ है और आप दो चार दिन यह करेंगे तो पांचवे दिन आपको पता चलेगा कि कई सारे बच्चे आप जब क्लास में आये तो उसके पहले से उसके उंगली रख रख के कुछ कर रहे थे यह हो सकता है कि उसमें से कुछ पोस्टर के थोड़े से पोने भट जाएं आपके चाल पेपर पे कुछ बच्चों ने पेंसिल चलाती हो उससे बहुत जादा घवराने क जो रख नहीं है चोटे बच्चे हैं यह सब तुमको करना ही चलिए मिल्कुल यहां पर तो मुझे लग रहा है कि जो लहर कक्ष हमारे राजिस्थान में सारे स्कूलों में बने हुए हैं उसमें भी बहुत सारे पोएम्स या स्टूरीज लिखे हुए होते हैं उनका भी इस 실 deuxうん जी जिए बहुत सारी चीजें क सारे बहुत सारे लोग रहा रग्व हैं इन पर आप बात कर सकते हैं बचों से और बात करने का तरीका उत को मालूं है कि पूरी ऑंघ्रीमों अब बात लेकिन अंग्रे जी में हिंदी में बात करते करते बीच-पीच में अंग्रे जी के शब्द ले आते हैं बिल्कुल और हमारे शिक्षेक साथी ज़रूर चैट बॉक्स में भी शेयर कर सकते हैं कि किस तरीके के ऐसे पिक्चर दिखा के क्या सवाल बच्चों को किया जा सकता है जैसे जैसे जो कितने दिख रहे हैं उनके नाम बताओ जानवर कितने हैं कौन से जानवर आपको दिख रहे हैं तो भी यह दो इस तरह के सवाल हो सकते हैं इंपॉर्टेंट तिंग जो महतुकून बात यह है कि उस बात्चीत में इक्का दुका अंग्रे जी के सब्द आ रहे हैं चुकि हमारा उद्देश से बेसिक वोकैबिलरी इस्तेमाल करने का भी है तो उसमें रेड आ रहा है, थ्री आ रहा है, मैन आ रहा है, बोई आ रहा है, अपल आ रहा है जो भी चीजें चित्र में दिख रहे हैं तो इस तरह की चीजें आती हैं तो इस प्रकिरिया में चित्र को देखने में बच्चों को मजा तो आई रहा और साथ-साथ वो vocabulary भी acquire कर रहे हैं तो इसको जैसा मैंने कहा कि सिक्षक जो है वो उली रख रखके इन कहानियों को या राइम्स कुछ राइम्स किताबों में भी होती है तो सिक्षक ऐसा भी कर सकता है कि किताब खोले और किताब का चेहरा बच्चों की तरफ रहे अपनी तरफ न रखे किताबें बच्चों के पास भी होती है तो वो भी खोल सकते हैं और सिक्षक उस पे उंगली रखके सिक्षक को तो पता है कहा क्या लिखा हुआ है उसको बहुत जादा दिक्कत नहीं होगी यूँ पढ़ रहा है ताकि बच्चों को दिखता रहे कि सिक्षक की उंगली कहां जा रही है और वो क्या होगा एक दो बार करेंगे आप बच्चे भी आपके साथ साथ रूली चला रहे हैं किताबों में तो बच्चे भी यह करना सुरू कर देंगे तो टीचर की फिंगर रीडिंग जो है वो बच्चे फॉलो कर रहे हैं और यह बड़ी आसानी से हो जाता है चाहे आप किताब में करें चाहे आप पोस्टर में करें जी अब यह देखिए इस चित्र में आपको दिख रहा होगा डेवी कि टीचर यहां नहीं है एक पोस्टर लगा हुआ है अब यह दो बच्चे हैं जो आप एक साथ बैठे हैं और साथ एक बूसरी की मदद भी कर रहे होंगे जिसको जहां दिक्कत आ रही होगी और यह फिंगर रीडिंग कर रहे हैं यह आपको रोकोगे भी तो नहीं रोंप आओगे इस तरह का एक्साइटमेंट होता है लेकिन यहां पे भी फिर भी बच्चे बच्चों को तो वर्डस अभी तक शाएद पढ़ना नहीं आया यह लेटर्व भी जानते नहीं है। तो यहां पर वे और पढ़ भी रह और उनको पढ़ना नहीं आता है एक चीज मैं आपको मज़े मज़े में बता दूं कि यह यहां तक की गतिविती अगर आपकी क्लास में हो रही है और आपके कोई इंस्पेक्टर सहाब या कोई अधिकारी आते हैं तो आसानी से आपको ए ग्रेड मिल जाएगा चुकि आपके बच्चे जो है उमली रख रख के दीवारों पर देंगे और आपके इंस्पेक्टर साहब को लगेगा कि इस क्लास के सारे बच्चे अंधिक पढ़ना जानते हैं लेकिन हमें पता है कि इनको पढ़ना नहीं आता है इनको तो याद हो गया कि कहा कौन सी चीज है और इसलिए वो मुली रख के पढ़ेगे